हेलो दोस्तों, civil services dream चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि Economics यानी कि अर्थशास्त्र में किस तरह का सवाल पूछा गया है। हम ऑप्शनल सब्जेक्ट्स का पेपर पैटर्न देख रहे हैं प्रीवियस ईयर का, और अगर आपको pdf चाहिए इसका तो आप हमारे TELEGRAM चैनल से ज्वाइन करके वहाँ से pdf डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं क्या पैटर्न है। कुछ आपको गाइडलाइंस दिया गया है जिसमें बोला गया है कि आठ सवाल होंगे, पाँच करना होता है आपको। सवाल संख्या यानी प्रश्न संख्या एक और पाँच है जो अनिवार्य है करना, ठीक है। बाकी आप जो रिमेनिंग जो रह जाते हैं तीन सवाल वो आप अपने मन से कर सकते हैं, बाकी एक और दो जो है वो कंपलसरी होता है करना। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे डेढ़ सौ शब्दों में आपको दिया है कि लिखना है, मतलब आंसर लिखना है। टोटल आपको पाँच सवाल है दस दस नंबर का। पहले पूछा गया है कि explain how equilibrium rate of interest and income are determined with the interaction of both product and money market. यानी कि आपसे बताया गया है कि व्याख्या व्याख्या करिए कि उत्पाद एवं मुद्रा बाजार दोनों की अंतक्रिया के आय तथा ब्याज की संतुलन दर कैसे निर्धारित होती है। अगला सवाल है कि डिस्टिंग्विश करिए post Keynesian approaches to the horizontalist and structuralist theory of endogenous money market money supply. तो यहाँ पे आपको प्रोडक्ट एंड मनी मार्केट से पूछा गया था, यहाँ पे आपसे पूछा गया है theory of endogenous money supply. यहाँ पे कीन्स की थ्योरी पूछी गई है, लेकिन यहाँ पे पोस्ट कीनेसियन थ्योरी पूछी गई है। अगला सवाल है explain how renewable resources will play a role in future economics. यानी कि नवीकरणीय संसाधन भविष्य के अर्थशास्त्र में एक भूमिका कैसे अदा करेंगे, ये आपको चीज़ व्याख्या करना है। सिंपल है, यहाँ पर टॉपिक आपको रिन्यूएबल रिसोर्सेज है, लेकिन ये लिंक है जो है फ्यूचर Economics से पूछा गया है। नेक्स्ट है कि mention the classification of assets held by commercial bank, discuss the problems faced by commercial bank due to rise in NPAs. यानी कि दोस्तों नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स से रिलेटेड पूछा गया है कि जो भी कॉमर्शियल बैंक्स प्रॉब्लम फेस कर रही हैं, और आपको यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ एसेट्स भी बताना है कॉमर्शियल बैंक के द्वारा, जैसे कि स्ट्रेस्ड एसेट्स हो गया और ऐसे ही कुछ और भी होता है जो Economics जिनका ऑप्शनल रहेगा उनको अच्छे से पता रहता है। वैसे ये जीएस में भी ऐसे सवाल पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट है कि explain the Myrdal's cumulative causation theory as the theory of development. विकास सिद्धांत के रूप में मिर्डाल के संचयी कार्योत्पादन सिद्धांत की व्याख्या करिए। आनुमानिक विचरण क्या होता है, यानी कि आपको कॉन्जेक्चुरल वेरिएशन बताना है, और ये भी बताना है कि आप शो करके बताइए कि कैसे models of oligopoly are derived on the basis of it. Oligopoly से पूछा गया है। ओलिगोपोली का मतलब जैसे कि मोनोपोली हो गया, मोनोपोली हो गया, तो वैसे एक ओलिगोपोली होता है। कुछ लोग इसमें I think कुछ लोग जो होते हैं वो रूल करते हैं।
अगला है show that systematic monetary and fiscal policies are ineffective in controlling output and price level. दोस्तों यहाँ पे रूल करने का मतलब ये मत समझ जाइएगा आप कि कंट्री पे रूल करना। तो दोस्तों यहाँ पे इसका ये मतलब है, ओलिगोपोली का मतलब होता है कि कुछ फर्म्स जो होते हैं, मतलब कि कुछ सेलर्स जो होते हैं वो मार्केट को डोमिनेट करते हैं, रूल करते हैं, ठीक है, किसी और को जल्दी एंट्री नहीं करते हैं, इतनी उनकी डोमिनेशन होती है। तो ये कहने का मतलब हुआ। नेक्स्ट सवाल आपसे पूछा गया है कि so the systematic monetary and fiscal policies are ineffective in controlling output and price level. प्रदर्शित कीजिए, यानी कि देखिए आपको शो करना है तो आपको डायग्राम बना के कुछ बताना होगा। प्रदर्शित कीजिए कि उत्पाद एवं मूल्य स्तर नियंत्रित करने में, में क्रमबद्ध मौद्रिक एवं राजकोषीय नीतियाँ निष्प्रभावी होती हैं। देखिए दोस्तों Economics की अगर बात की जाए तो Economics में आप जितना से ज़्यादा से ज़्यादा ग्राफ, डायग्राम और चार्ट का यूज़ करेंगे तो उतना ज़्यादा मार्क्स इसमें ऐड होते हैं। नेक्स्ट है, यहाँ पे आपसे बोला गया कि what makes technical progress endogenous, do you think that technology is a non rival good. आपसे पूछा गया है यहाँ पे कि आपको लगता है कि टेक्नोलॉजी जो है नॉन राइवल गुड है, और आपको बताना है कि what makes technical progress endogenous. आप इसका हिंदी भी यहाँ देख सकते हैं। यहाँ पूछा गया है कि प्राविधिक प्रगति को अंतर्जातीय क्या बनाता है, क्या आप सोचते हैं कि प्रौद्योगिक एक गैर प्रतिद्वंद वस्तु है। नेक्स्ट है कि शो that, यहाँ भी देखिए आपको शो करना है कि if research becomes more use successful the growth rate will increase and hence the standard of living. अगर रिसर्च सक्सेसफुल होता है तो जो ग्रोथ रेट है वो बढ़ेगा और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बढ़ती है। यहाँ पे पूछा गया कि मान लीजिए कि हमारे पास स्थिर सीमांत ला, लागतों क्रमशः सी वन एवं सी टू, जैसे कि C one is greater than C two वाली दो फर्में मात्र बाजार में हैं, तो इस बाजार में बर्ट्रेंड संतुलन क्या है, ठीक है, और यह प्रतिस्पर्धी संतुलन के किस प्रकार भिन्न है। यानी कि आप सपोज करिए कि दो टर्म, बस दो ही फर्म्स है मार्केट में, with the constant marginal cost of C one and C two respectively, एक का सी वन एक का सी टू है, सी वन ग्रेटर है सी टू से, तो what is the Bertrand equilibrium in this market and how it is different from the competitive equilibrium. तो बेसिकली इक्विलिब्रियम के कॉन्सेप्ट में हमें पूछा गया है, तो अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा तो आप इसको आराम से कर लेंगे। अगला है कि evergreen energy is not always green, do you agree, illustrate your answer you taking biofuels as an example. Simple है कि हरित ऊर्जा भी सदैव हरित नहीं होती है।
नेक्स्ट है, आपको कुछ डेटा दिया गया है on the following variables in an economy, जैसे कि government spending 300, planned investment 200, net exports 50, autonomous taxes 250, tax income tax rate है 0.1, marginal propensity to consume 0.5। और यहाँ पे देखिए दिया हुआ है कि कंजम्पशन जो है छः हन-, छः सौ है, जबकि इनकम को वाई से डिनोट किया गया है, ये 1500 के बराबर है। तो आपको क्या सॉल्व करना है, आपको निकालना है यहाँ पे कि ऑटोनोमस कंजम्पशन निकालिए। नेक्स्ट बोला है कि solve for the equilibrium levels of output denoted respectively by this one in the two scenarios presence and absence of income tax in the economy. Solve for the change in net exports that would bring the equilibrium output level in the economy with the income tax to the level of this one that you found in, in second one, this one, and specify both the magnitude and sign of the change. तो यहाँ पे आपको स्पेसिफाई करना है दोनों magnitude and sign of the change. Figure आपको यहाँ पे करोड़ में होगा एंड ऑब्वियसली टैक्स रेट को और एमपीसी को छोड़ के। तो ये पूरा न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन था, इसको आपको सॉल्व करना है। तो अगर आपका Economics का कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तभी आप इसे सॉल्व कर पाएंगे। आइए देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल कह रहा है कि many countries subsidize some of their export industries use a partial equilibrium model under perfect competition. तो हमने आ, देखा कि ओलिगोपोली है, मोनोपोली है, एक परफेक्ट कंपटीशन भी होता है। तो to illustrate the following effects of an export subsidy for a large country, welfare effects of an export subsidy and which group is winning and which is losing from the subsidy. ये आपको बताना है कि अगर बहुत सारे कंट्रीज़ जो हैं जो अपने प्रोडक्ट को सब्सिडाइज कर देती हैं, मतलब कि थोड़ा सस्ता कर देती हैं अपने प्रोड्यूसर्स के लिए जो उन मैन्युफैक्चरर्स होते हैं एक्सपोर्ट करने के लिए। जैसे कि चाइना में अगर आप देखेंगे तो वहाँ की जो चाइना की सरकार है वो काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स को सब्सिडाइज कर देती है, फिर वो इंडिया में या फिर जो नेबरिंग कंट्रीज़ होते हैं वहाँ सस्ते में मिलते हैं। तो यहाँ पे आपको बताना है कि welfare effects of export subsidy और कौन सा किसको आ, किसके लिए वो प्रॉफिट होता है और किसके लिए वो नुकसान की बात है। तो ये आप इसका हिंदी भी देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, ये आप आराम से समझ लेंगे खुद से पढ़ के, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है। यहाँ पे है कि briefly state the Kaldor's theory of equilibrium. यहाँ पे आपको काल्डर है या फिर कैल्डोर्स कह सकते हैं कि इनकी थ्योरी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बताना है in determining the share of profit, जो हम डिटरमाइन करते हैं प्रॉफिट की sharing and the share of wages in national income, और explain the mechanism behind the Kaldor's model. Basically total का टोटल ये आपको कैल्डर्स मॉडल पे पूछा गया है।
उसके बाद बोला गया है कि प्रदर्शित करिए कि एकाधिकारी प्रतिस्पर्धा का विचार रोमर द्वारा प्रतिपादित अंतर्जात वृद्धि सिद्धांत में कैसे अंत अंतर्भूत हो जाता है। यानी कि आपको यहाँ पे देखिए मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन किस तरीके से इंट्रिंसिक हो जाता है to the endogenous growth theory as postulated by Romer. तो यहाँ पे आपको किस सबकी थ्योरीज जो सिलेबस में है इंपॉर्टेंट है वो पढ़ना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे कैल्डस की मॉडल पढ़ना है, यहाँ पे रोमर के द्वारा जो बताया गया है वो पढ़ना है। और बेसिकली क्या है, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन पूछा गया है। मोनोपोली का मतलब एक एक फॉर्म जो होती है। नेक्स्ट है यहाँ पे कि बोला है कि आप एरोस के फाइव रीजनेबल कंडीशंस बताइए जिसमें कि social welfare functions must satisfy, जो कि संतुष्ट करना चाहिए। यहाँ पे ऐसे ही पांच तर्क संगत दशाओं का उल्लेख कीजिए जिसमें जिन्हें एक सामाजिक कल्याण प्रकार्य को अवश्य संतुष्ट करना चाहिए। यहाँ पे देखिए एरोस के पूछ दिया। In the context of international trade theory, अब यहाँ पे इंटरनेशनल ट्रेड थ्योरी में पूछा है कि डिस्कस डिटेल में बताइए various stages of international product life cycle. Next है डिस्कस करिए the compatibility between international trade and environmental environment sustainability. आपको यहाँ पे पर्यावरणीय संधारणीयता के मध्य संगतता विषय की विवेचना करिए और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार। In the context of a developing economy, do you think that the fiscal policy is more effective than monetary policy? तो आपको अपने आंसर में रीजंस भी, कारण भी बताना है किस तरीके से जो डेवलप्ड इकोनॉमी कॉन्सेप्ट में आपको लगता है कि जो फिस्कल पॉलिसी है वो ज़्यादा इफेक्टिव है मॉनेटरी पॉलिसी से। मॉनेटरी पॉलिसी बैंक आरबीआई का होता है और फिस्कल पॉलिसी जो होता है वो गवर्नमेंट से रिलेटेड होता है। एक्सप्लेन how public PPP से कहते हैं public private partnership helps in the rapid economic development of the country. Explain, और आपको यहाँ पे एग्जाम्पल भी देना होगा पीपीपी मॉडल का। नेक्स्ट है कि इकोनॉमी में the government is trying to boost the local economy by massive advertisement buy local, local is best. यहाँ पे अगर आपने देखा होगा कि सरकार जो है बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है इकोनॉमी में कि लोकल खरीदिए और लोकल को ग्लोबल बनाइए, ठीक है, जिसका कॉन्सेप्ट आया था ग्लोकल का, अगर आप अवेयर होंगे इस चीज़ का। तो यहाँ पे assuming that the public tend to be persuaded by the campaign, what effect might this have on the economy's multiplier. दोस्तों थोड़ा बैकग्राउंड में साउंड आ रहा है तो उसके लिए उसको इग्नोर करिएगा। नेक्स्ट है कि critics argue that this is unfair and leads to distortions in free trade. Examine how the economy performs here under flexible exchange rate system. तो यहाँ पे आपको क्रिटिक्स आर्ग्यू करना है।
नेक्स्ट आपको बताना है कि आप Tobin's Q theory of invest Q theory of investment से क्या समझते हैं और आप किस तरीके से मॉडिफाई करेंगे I S L M functions in the presence of Tobin's Q, यानी बेसिकली टोटल का टोटल कॉबिन टॉबिन के क्यू की थ्योरी के बारे में आपको बताना है। यहाँ पर देखिए केनेशियंस की थ्योरी के बारे में फिर पूछा गया है कि आपको Keynesian speculative demand for money is restated in a regressive expectation model, point out its limitations. Next है कि डिस्क्राइब करिए Lewis model of development in an economy with an unlimited supply of labour. क्या लेविस मॉडल रियली में कैपिटल ड्रिवन है, आपको इसका रीजन बताना है। नेक्स्ट है कि explain how trade blocks are important. Trade blocks जो है वो किस तरीके से इंपॉर्टेंट है। आर्थिक, यहाँ पे देखिए लिखा है आर्थिक भूमंडलीकरण in the process of economic globalisation. Illustrate करना है आपको एग्जाम्पल देने के साथ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे फिर कुछ न्यूमेरिकल जैसा है या फिर ग्राफ आपको फिगर बनाना है। बोला गया है कि दो फर्म्स हैं जो कि होमोजीनियस आउटपुट प्रोड्यूस कर रहे हैं, मतलब एक जैसा कर रहे हैं। कॉस्ट फंक्शन उनका ये है दोनों, and inverse market demand function उनका ये है। तो आपको शो करना है कि the Cournot Nash equilibrium firm two makes higher profit than at the just at the joint profit maximising equilibrium. Explain why this is so. आपको इसका पूरा रीजन्स बता के एक्सप्लेन करना है और आपको शो भी करना है। नेक्स्ट है कि विश्व में विभिन्न देशों के मध्य व्यापार एवं निवेश प्रवाहों के अभी नूतन परिवर्तन की व्याख्या करिए। इन परिवर्तन के प्रमुख मार्गदर्शी तरीका की विवेचना, कारकों की विवेचना करिए। यानी कि रीसेंट चेंज जो भी ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट फ्लोज में हुआ है कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड में, उसका मेजर फैक्टर्स आपको बताना है किस तरीके से ये चेंजेस हुई हैं। इकोनॉमी में with only two commodities, two consumers, two producers with single factor of production. दोस्तों फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन आपको पता ही है, लेबर होता है, कैपिटल होता है, रेंट होता है, लैंड होता है। तो इसमें बोला है कि मान लीजिए बस single factor of production economy में बस दो कमोडिटीज़ है, दो कंज्यूमर्स हैं और दो प्रोड्यूसर्स हैं। तो आपको यहाँ पे बताना है कि डिराइव करिए necessary conditions for the Pareto optimality in the perfect economy. अगला है कि discuss different forms of subsidies के आपको डिफरेंट फॉर्म्स बताना है, किस तरीके से जो परवर्स सब्सिडीज़ है are to detrimental to the economy and environment in the long run. यानी कि जो सहायकियों के विभिन्न रूपों का विवेचना करने के बाद आपको विप्रतीय सहायक सहा सहायकियाँ अर्थव्यवस्था एवं पर्यावरण हेतु दीर्घकाल में कैसे हानिकारक होती हैं, ये चीज़ आप बताइए।
तो दोस्तों ये पेपर वन का एक्सप्लेनेशन था, ये पेपर टू देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे पूछा गया है कि आपको बताना है कि एग्जामिन करिए किस तरीके से जो लेसेस फेरी पॉलिसी है, जो लेसेस फेयर पॉलिसी है, देखिए यहाँ पे लिखा है किस तरीके से रिस्पॉन्सिबल था famine in the late nineteen century, late nineteen century में जो आने का कारण था यही पॉलिसी थी, ये आपको बताना है पूरा एग्जामिन करके। Evaluate the contributions of the V K R V Rao in the national income accounting of India, यानी भारत के राष्ट्र आय लेखांकन में जो वी के आर वी राय का योगदान था वो बताइए आप। नेक्स्ट है कि एक्सेस एसेस करिए impact of land tenure system adopted by the British on the peasants and productivity of Indian agriculture. आपको जो लैंड टेन्योर सिस्टम था जो ब्रिटिश ने अडॉप्ट किया था वो पीजेंट्स पे उसका क्या प्रभाव पड़ा और इंडियन एग्रीकल्चर पे उस उसकी जो आम, क्या कहते हैं उत्पादकता पे क्या प्रभाव पड़ा, ये आपको बताना है। नेक्स्ट है comment on the role of public sector during the early phase of industrial development in India. वो आपको बताना है कि भारत में औद्योगिक विकास के प्रारंभिक चरण के दौरान सार्वजनिक क्षेत्र की भूमिका पर टिप्पणी करें, यानी कमेंट करना है आपको। Analyse the impact of fertilizer subsidy on agricultural productivity growth during the post reform period. Post reform period में आपको बताना है किस तरीके से फर्टिलाइजर सब्सिडी का इम्पैक्ट हुआ एग्रीकल्चर के उत्पादकता पे। Next examine how the currency policy of the British affected the growth of monetisation in the Indian economy during the nineteen century. किस तरीके से जो है उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान ब्रिटिश की मुद्रा नीति ने भारतीय अर्थव्यवस्था में मुद्रीकरण के विकास को कैसे प्रभावित किया, अध्ययन करिए। Next eighteen evaluate development of transport system in India 1857 to 1947। ये पूरा आपको बताना है किस तरीके से इस विधि में अवधि में भारत की परिवहन प्रणाली के विकास का मूल्यांकन करना है आपको। Analyse the validity of the inverted U shaped inverted U shaped hypothesis of Kuznets in the context of changes in inequality of India. Kuznets की थ्योरी होती है दोस्तों इनइक्वालिटी की है, तो इसी पे आपको इसकी वैलिडिटी को एनालाइज करना है। नेक्स्ट है what are the major problems faced by the S S Is यानी कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़, और आपको बताना है कि किस तरीके से रोल क्या रहा है M S M E D act जो ये बना था एम एस एम ई के लिए, है ना, इसको मीडियम स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ कहते हैं। इनहेंसिंग द प्रोडक्टिविटी ऑफ किस तरीके से स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ को बढ़ावा देने के लिए। क्रिटिकली एग्जामिन करना है आपको द न्यू मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2011 का किस तरीके से हमको इंडस्ट्रियल ग्रोथ करना है इस पॉलिसी के दौरान पे, ठीक है।
जैसा कि आपको पता है कि जो इंडस्ट्रियल का इंडस्ट्री का ग्रोथ है हमारे कंट्री में तो वो बहुत ज़्यादा नहीं है। हमारे कंट्री में आपको सर्विस सेक्टर और एग्रीकल्चर सेक्टर ज़्यादा देखने को मिलेगा, तो इसीलिए मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का योगदान बहुत कम है। तो नया मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी लेकर आया गया था कि मैन्युफैक्चरिंग को थोड़ा बूस्ट किया जाएगा, तो उस पर क्रिटिकली एग्जामिन करना, आपको बताइए किस तरीके से सक्सेस स्टोरी रही है नहीं रही है, बेसिकली नहीं रही है, तो इस पर आपको पूरा बताना है। नेक्स्ट है कि एनालाइज करना है the effects of colonialism on deindustrialization in India during the eighteen century. Okay, यानी कि अठारहवीं शताब्दी के दौरान भारत में जो वि विऔद्योगिकरण पर उपनिवेशित सॉरी दोस्तों उपनिवेशवाद के प्रभावों का विश्लेषण करिए। उसके बाद आपको नेक्स्ट सवाल है कि आपको बताना है कि जो जीडीपी ग्रोथ का ट्रेंड्स रहा है उसके आ, उसको एनालाइज करना है और inequality during the first three decades of planning in India. क्या distribution has the distribution of income in India become more equal during the post reform period? Suggest some policy measures that could help reduce income inequalities. ठीक है, ये आपको पूरा ट्रेंड बताना है जीडीपी ग्रोथ और इनइक्वालिटी का। ठीक है, हमने हमने ग्रोथ तो किया, बहुत पैसा कमाया, बहुत ग्रोथ हो, होता गया, तो उस उसमें इनइक्वालिटी कितना कम होता गया या बढ़ता गया, ये आपको बताना है। नेक्स्ट है कि discuss the changes in the sectoral composition of the GDP with the changes in the sectoral components of employment in India since independence, यानी कि स्वतंत्रता के उपरांत से भारत में रोजगार के क्षेत्रीय घटकों में बदलाव के साथ जीडीपी की क्षेत्रीय संरचना में बदलाव पर चर्चा करिए, जो भी जीडीपी का सेक्टोरल कॉम्पोजिशन रहा है। नेक्स्ट है कि while absolute poverty declines over the decade. दोस्तों दो तरह का पॉवर्टी होता है, आपको पता है कि रिलेटिव पॉवर्टी होता है और एक एब्सोल्यूट पॉवर्टी होता है। तो जो एब्सोल्यूट पॉवर्टी होता है कि जो एकदम खाने को रहने को ऐसा एकदम कुछ नहीं है, तो इसी में पूछा गया आपसे कि जो ठीक है डिक्लाइन तो हुआ है, कम हुआ है, गिरावट हुई है एब्सोल्यूट पॉवर्टी में, यानी कि पूर्ण गरीबी में, but the poverty gap between the social groups shows rising trends in India discuss. लेकिन जो पॉवर्टी गैप है डिफरेंट सोशल ग्रुप्स में उसका राइजिंग ट्रेंड देखने को मिल रहा है। दोस्तों अगला सवाल है कि आपको इवेलुएट करना है the role of FDI in contributing economic growth of India. जो एफडीआई का रोल है भारत में आर्थिक वृद्धि में योगदान देने पर एफडीआई की भूमिका मूल्यांकन करिए। क्या आपको लगता है कि सुधार के बाद के समय में भारत में खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र सूर्योदय क्षेत्र है? अपने उत्तर का औचित्य दें, यानी कि आपको जस्टिफाई करना है अपने आंसर को। आपको लगता है कि जो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर है वो सनराइज सेक्टर है इंडिया में पोस्ट रिफॉर्म पीरियड के बाद। दोस्तों फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्रीज जो है ये काफ़ी ज़्यादा अभी प्रचलन में है।
नेक्स्ट है कि डिस्कस द, एक second, relevance of decentralized planning after the implementation of the 74th Constitutional Amendment Act 1992, यानी कि जो सेवेंटी फोर संवैधानिक संशोधन अधिनियम जो 1992 के क्रियान्वयन के उपरांत जो विकेंद्रीकरण नियोजन की प्रासंगिकता पर चर्चा करिए आप, यानी रेलिवेंस बताना है आपको जो डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग हुई थी। Do you think that the Indian currency is fully convertible, explain. तो आपको बताना, देखो यहाँ पे अगर पूछा है do you think that, तो आप ऐसे मत लिख दीजिएगा कि हाँ I think that कि फुल्ली कन्वर्टेबल है, no I don't think that कि फुल्ली कन्वर्टेबल नहीं है। यहाँ पूछा है कि आपको लगता है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको पता ही है कि फुल्ली कन्वर्टेबल नहीं है इंडियन करेंसी, पार्शियली कन्वर्टेबल होता है। नेक्स्ट है कि comment on the poverty alleviation schemes, यानी कि आपको जो शहरी गरीबों हेतु भारत सरकार द्वारा शुरू की गई गरीबी उन्मूलन योजनाओं पर टिप्पणी करें, यानी कि जो भी स्कीम्स गरीबी हटाने के लिए जो सरकार ने लिया है, भारत सरकार ने, इवन अर्बन पुअर को हटाने के लिए, तो उस पर आपको टिप्पणी करना है। नेक्स्ट है आपको एक्सप्लेन करना है कि trend in gross capital formation in agriculture in India during the post liberalisation period. Do you think that the private investment has been crowded out by the public investment during during this period? ठीक है, यानी कि उदारीकरण के दौर के पश्चात भारत में कृषि में सकल पूंजी निर्माण की प्रवृत्ति के बारे में बताइए। क्या आपको लगता है कि इस अवधि के दौरान सार्वजनिक निवेश से निजी निवेश कम हुआ है? नेक्स्ट है examine the efficacy and resilience of the public distribution system, ठीक है, PDS in India for providing food security. तो इसी में आपको खाद्य सुरक्षा प्रदान हेतु भारत में सार्वजनिक वितरण प्रणाली की प्रभावशीलता एवं लचीलेपन पर परीक्षण करिए। यहाँ पे पूछा है कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या है, यानी बौद्धिक संपदा क्या है। How does intellectual property need to be promoted and protected, किस तरीके से इसको हम बढ़ावा दे सकते हैं और संरक्षित कर सकते हैं। नेक्स्ट है कि क्रिटिकली एग्जामिन करिए रोल ऑफ आरबीआई इन, देखिए यहाँ पे रोल ऑफ आरबीआई पूछा है in maintaining financial stability under the new regime of monetary policy में आरबीआई का क्या रोल है ये आपको बताना है। नेक्स्ट है कि रोल ऑफ आपको fiscal responsibility and budget management act 2003, जिसको कि हम R A sorry F R B M act कहते हैं, 2003 में इसका रोल बताना है। किस तरीके से जो फिस्कल हेल्थ है हमारे स्टेट फाइनेंसेस इन इंडिया में, उनमें इसका क्या रोल है। भारत में ग्रामीण मजदूरी में हाल ही में हाल की प्रवृत्ति का परीक्षण करिए, यानी कि आपको जो रिसेंट ट्रेंड है रूरल वेजेस का इंडिया में वो बताना है। और आपको ये भी बताना है कि मनरेगा का रोल क्या है रहा है इसको, इस ट्रेंड को डिटरमाइन करने में, यानी कि इस प्रवृत्ति को निर्धारित करने में मनरेगा की भूमिका पर भी आपको चर्चा करना है। नेक्स्ट है कि डिस्टिंग्विश करना है आपको फिस्कल फेडरलिज्म और फिस्कल कौंसल consolidation. और आपको फंडामेंटल चेंजेस के बारे में ही बताना है कि जो फिस्कल फेडरलिज्म में हुआ है जीएसटी आने के बाद, जैसे कि आपको पता है जीएसटी आने के बाद काफ़ी कुछ चेंज हुआ है फेडरलिज्म के कॉन्सेप्ट में। वैसे तो ये कोऑपरेटिव फेडरलिज्म में आएगा, तो इसी के संदर्भ में आपको बताना है। क्रिटिकली एग्जामिन करिए the strategy of disinvestment in improving the growth of the manufacturing sector. किस तरीके से जो विनिर्माण क्षेत्र के विकास को बेहतर बनाने की जो विनिवेश की रणनीति का आलोचनात्मक अध्ययन करिए। क्रिटिकली यहाँ पे एग्जामिन करना है तो आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा इन सब चीज़ों का भी। नेक्स्ट है कि describe the salient features of new foreign trade policy जो 2015 से लेके 2020 में की गई है इंडिया में, उसके बस आपको सेलिएंट फीचर्स बताना है और आपको बताना है एग्जामिन करके कि जो है करंट अकाउंट बैलेंस में इम्प्रूव करने में उसका रोल क्या रहा है। तो दोस्तों ये पेपर टू था, पेपर वन था Economics का, हमने अर्थशास्त्र का दोनों पेपर देख लिया है और नेक्स्ट वीडियो में किसी और सब्जेक्ट का हम देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।